हलो गाइस तो आज मैं जा रहा हूँ टिबबत के मार्केट अभी 32 वेन्यू से गूम कर आएं मैं और नितिन और अभी टिबबत के मार्केट जा रहे हैं क्योंकि टिबबत के मार्केट में जो बिंटर के क्लोस होते हैं जैसे कि जैकेट हो गया होडी हो गई है अगर लगा हुआ है तो हम लोग मैं आपको इस वीडियो में डिखाऊंगा अभी मैं आटो में बैठा हुआ ओ तो लेके चलते हैं आपको तिबबत के मार्केट लेस्ट को तो गाइस पहुंच चुके हैं तिबबत के मार्केट यह है इंटरी गेट यहां से हम लोगों ने इंटरी की और यह आप दीख सकते हैं यहां पर पार्किंग के लिए भी अच्छी स्पेस है ठीक है तो आप कार से आते हैं तब भी कोई प्रॉब्लम नहीं है अच्छी पार्किंग है पार कर सकते हैं अपनी कार बाइक भी पार कर सकते हैं यह कुछ इस तरह के बना हुआ तिबद का मार्केट बहुत जादा फेमेस है गुलगाओं में रीजन ब्यांड इस यहां पर जो किलोट्स की एक फोटी होती है ना वह बहुत ही अच्छी होती है ठीक है तो यह Об देख सकते हैं यह है टीप पेटियभर ही रहता है अपे हम लोग करते हैं अंदर की और और अंदर का व्यू दिखाते हैं कितनी सॉप्स हैं आपर लाइन वाइस लाइन सॉप्स आपको देखने को मिलींगी या पर यह आप देख सकते हैं ठीक तो गैस सॉपिंग करने के लिए आप जरूर आएगा यहाँ पर काफी अच्छी क्वालिटी में आपको यहाँ पर जो भी यह एक लोट्स दिख रहे हैं स्वेटर हो गए, स्वेट सेट हो गई, गल्स के लिए भी हैं, बॉइस के लिए भी हैं आप आ सकते हैं लेने के लिए आपको यहाँ का मैं फुल व्यू दिखाता हूं कि अच्छी के लोगाँ के लिए रहे हैं अब फिर वहां पर मुझे मिला तिबेतियन डॉग यह देखो नाइस मुझे में जैकेट लेने आया था वो तो मिली नहीं लेकिन मुझे यह स्वेटर बहुत अच्छा लगा बहुत ही अच्छा इसलिए मैंने इसे वाई कर लिया यह आप देखिएगा तो गैस जो लेदर वाली जैकेट चाहिए थी वो आप बोल रहे हैं कि आप दिसंबर में लेने आ सकते हैं लेट सी देखते हैं कि क सकरगंदी कैसे बनाते हैं यह इसकी अगर टेस्ट की बात की जाए तो यह मीठी होती है गाइस ठीक है और यह मेरा फर्स्ट एक्स्पिरियंस था कि मैं ऐसे सकरगंदी खा रहा था यह मसाले भी डालते हैं कुछ लेट सी उसके बाद गाइस हम लोगों ने टिक्की भी खाई ठीक है टिक्की खाने के बाद हम लोग चले गए अपने घर ठीक है और यह है नितिन इनसे भी मिलिए तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बैब बैब